नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Gaurav Junction में। और भाई आज की जो वीडियो है यह वीडियो AITT से रिलेटेड है, तो आप अपने दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचा देना। देखो भाई, आप लोगों को पता ही है कि AITT का जो भी शेड्यूल है वो तीन से चार बारी आप लोगों का चेंज हो चुका है और यहाँ पर अब आप लोगों के लिए एक नया शेड्यूल जारी किया गया, वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। लेकिन आप लोगों को मैं एक चीज़ बता दूं, ये सब क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या रीज़न है। इसके पीछे रीज़न यही है कि यहाँ पर बहुत सारे इस्टेब्लिशमेंट ऐसे हैं जो अभी भी AITT वाले बच्चे जो 111 में एग्ज़ाम देंगे उनकी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाए। इसलिए DGT या फिर AITT time दे रही है इस्टेब्लिशमेंट को, ताकि वो जो है बच्चों के जो भी यहाँ पर त्रुटियाँ हैं उसे सही कर सके। और मैं इसे गलत नहीं बोलूँगा, DGT या फिर AITT अपनी तरफ से सही काम कर रहे हैं। बहुत अच्छा है कि किसी बच्चे का एग्ज़ाम गलत तरीके से होने से पहले या फिर जो है उसका एग्ज़ाम ना होने से पहले उस चीज़ को करेक्ट कर दिया जाए। जैसे बोलते हैं ना, prevention is better than cure, तो वही फॉर्मूला यहाँ पर एप्लीकेबल हो रहा है। लेकिन एक मुझे ये चीज़ गलत लगी कि यहाँ पर जो है DGT या फिर AITT establishment को थोड़ा सा यहाँ पर अपनी अकड़ नहीं दिखा रहा। अगर वो थोड़ा सा उन पर कमांड रखेगा तो जितने भी इस्टेब्लिशमेंट वाले हैं वहाँ पर जो है बच्चों के जो भी मार्क्स हैं या फिर अटेंडेंस है वो सारी की सारी चीज़ों को अपडेट करेगा। लेकिन ऐसा DGT नहीं कर रहा, AITT नहीं कर रहा, उनको इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए। तो यहाँ पर ये नया शेड्यूल है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि क्या इस नए शेड्यूल में दे रखा है। इस ऑफिशियल साइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। मार्क्स की जो एंट्री है उसकी डेट बढ़ाकर बारह नौ कर दी गई है। पहले आप लोगों को पता ही है ये जो डेट थी ये आप लोगों की पाँच नौ थी, ठीक है। तो मैं इस नोटिस पे चलता हूँ। नोटिस पे जाने से पहले आप लोगों को मैं बता दूं कि तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये स्पेशली AITT की बुक्स है। यहाँ पर फिटर है, इलेक्ट्रीशियन है, कारपेंटर है, कारपेंटर के बाद पेंटर जनरल है, सर्वेयर है, प्लम्बर है, कोपा है, ये आप लोगों की एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है, मशीनिस्ट है, RNAC, turner, diesel mechanic, welder, MMV और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, और यही चीज़ें सारी की सारी इंग्लिश में आप लोगों को दे रखी है। तो ये बुक आप लोगों के AITT exam में मदद करेगी। आपका जो एग्ज़ाम है अक्टूबर से नवंबर में चले गया है, तो अभी आपके पास दो महीने हैं, बिल्कुल आप प्रिपरेशन कर सकते हैं इन बुक से। पाँच से छः दिन में, मतलब मैक्सिमम छः दिन में, मिनिमम दो दिन में आपकी बुक जो है आपके घर पहुंच जाती है, डिलीवरी कर मतलब डिलीवरी हो जाती है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में जाकर आप लोग हिंदी इंग्लिश में अकॉर्डिंगली परचेज़ कर सकते हैं। जिसके आगे लैंग्वेज नहीं लिखी वो हिंदी है, जिसके आगे सीधा सीधा लिखा हुआ है वो जो है इंग्लिश में, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ होगा ये इंग्लिश में, ठीक है। बाकी बढ़ते हैं अपने नोटिस की ओर, ताकि वो मैं आपको समझा सकूं जो हमारे पास आया है। तो ये नोटिस है, ये जो डेट है आप लोग देख सकते हैं, पहले डिफरेंट थी, अब डिफरेंट हो गई है। तो ये जो है थोड़ा पुराना नोटिस है। आ, आप लोगों को बता दूं कि इसी पुराने नोटिस में इन्होंने जो एडिशन किया है, तो इस डेट को बढ़ाकर इन्होंने जो है बारह नौ कर दिया है मैक्सिमम।
तो ये आप लोग देख सकते हैं, एंड डेट इसकी बारह नौ हो गई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट आप लोग की देख सकते हैं, बाकी की डेट आप लोग देख सकते हैं। और ये जो है आप लोगों के ऑनलाइन एग्ज़ाम की डेट को तेरह ग्यारह कर दिया है, सोलह ग्यारह तक आप लोगों का एग्ज़ाम चलेगा, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस हुए हैं। इसके पीछे रीज़न यही है भाई लोग कि आप लोगों के जो मार्क्स हैं या फिर जो भी आगे का प्रोसेस है वो आपके इस्टेब्लिशमेंट ने अपडेट नहीं किया है, इसी वजह से डीजीटी को ये फैसला लेना पड़ा ताकि हर बच्चे का एग्ज़ाम हो। डीजीटी तो यही चाहती है, लेकिन डीजीटी को पहले ही थोड़ा अलर्ट हो जाना चाहिए और अपने इस्टेब्लिशमेंट को थोड़ा कड़ी नज़र से देखना चाहिए, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट जो है बच्चों के लिए काम नहीं कर रहे हैं। तो प्लीज़ डीजीटी थोड़ा ध्यान दीजिए। बाकी आप लोग तैयारी कीजिए, लिंक आप लोगों का डिस्क्रिप्शन में, बुक ले लीजिए। धन्यवाद।